Hello friends, welcome to the Success Kendra. देखिए फ्रेंड्स, 24 अप्रैल 2022 को बिहार दरोगा का मेंस एग्जाम हुआ है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने एग्जाम दिया है तो अपने आंसर की मिला लीजिए। जो लोग तैयारी कर रहे हैं बिहार दरोगा की, वो लोग भी वीडियो को देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए फटाफट सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को SHARE कर दीजिएगा। देखिए, पहला प्रश्न पूछा गया था कि सूर्यास्त एवं सूर्योदय के समय सूर्य का आभासी चपटापन निम्न परिघटना के कारण होता है। ये जो फ्लैटनिंग होता है यह होता है रिफ्रैक्शन के कारण, अपवर्तन के कारण। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। वीडियो का क्वालिटी थोड़ा सा आप लोग बढ़ा लीजिएगा। देखिए, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा देश 1915 में ब्रिटेन के खिलाफ केंद्रीय बलों में शामिल हुआ था? तो यह देश था बुल्गारिया। उसके बाद देखिएगा कि टिहरी बांध जो है किस नदियों के संगम पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, यह जो है भागीरथी एवं भील गंगा के संगम पर है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए, किसी अर्धचालक का ताप बढ़ाने पर उसकी प्रतिरोधकता, तो उसकी प्रतिरोधकता जो है ताप बढ़ाने पर क्या होती है? तो फ्रेंड्स ये घटती है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। चालक का बढ़ता है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रीजनिंग का क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, मैथ और रीजनिंग का आ, यहाँ पर सॉल्यूशन मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। जीके जीएस वाला मैं बता देता हूँ। वैसे मैंने इसको सॉल्व किया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर जिन्होंने भी लगाया है करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखिए इसका 36 हो जाएगा करेक्ट आंसर। ये 5 सेंटीमीटर भुजा वाले घन के सभी सतहों को रंगा गया है और एक एक सेंटीमीटर भुजा वाले छोटे घनों में काटा गया है। तो कितने ऐसे घन हैं जिनकी दो सतहें रंगीन होगी। उसके बाद देख लीजिएगा, इसमें से पूछा गया है कि सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो सात बटा ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे पूछा गया था कि 1799 में टीपू सुल्तान की मृत्यु के उपरांत मैसूर का राजा किसे बनाया गया था? तो ये कृष्ण राज तृतीय को बनाया गया था। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए। और फ्रेंड्स जरा आप कमेंट करके बताइए कि क्या यही प्रश्न पूछा गया था। देखिए क्वेश्चन नंबर 9 है कि क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम सोडियम सिलिकेट होता है। Option number A sodium silicate. उसके बाद देखिएगा पूछा गया था कि प्रत्येक राज्यसभा में, प्रत्येक राज्य से राज्यसभा के लिए चुने जाने वाले सदस्यों की संख्या किस अनुसूची के द्वारा निर्धारित की जाती है? तो ये चौथी अनुसूची है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि ये मैथ का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए जालियांवाला बाग हत्याकांड पूछा गया था, तो ये 1919 में घटित हुई थी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र बना था, तो ये 1971 में बना था। निम्नलिखित में से किसमें चांदी नहीं है? तो ये जर्मन सिल्वर में चांदी नहीं होता है। उसके बाद देखिएगा कौन सा एंजाइम मानव शरीर में स्टार्च के पाचन से संबंधित है? तो ये एमाइलेज है। Option number C right answer हो जाएगा।
उसके बाद देखिएगा ये मैथ का क्वेश्चन है, शायद इसका आंसर 80 होगा, जरा आप कमेंट करके बताइए क्या 80 आंसर होगा इसका। चलिए उसके बाद 17 नंबर देखिए। अब देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 है, इसको हम लोग अंग्रेजी में ही सॉल्व करेंगे। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए ये आपका ट्रायंगल हो गया, राइट एंगल, ये आपका एंगल हो गया। अब कह रहा है कि ना side opposite to angle theta, तो यानी कि ये वाला अपोजिट साइड है, ठीक है, अपोजिट यहाँ मैं लिख देता हूँ ओ डबल पी, और ये क्या है, पी है, और एडजेसेंट ये होता है, एडजेसेंट ये होता है ये बेस, क्लियर, और ये हाइपोटेनस है। तो देखिए कह रहा है कि side opposite to angle theta, यानी कि पी हो गया, पी और नीचे हाइपोटेनस दिया है, तो पी बाई एच बराबर क्या होता है, साइन थीटा, तो ये चला जाएगा इसके साथ मिलान, यानी कि बी हो जाएगा पहला का बी, याद रखेंगे। उसके बाद side adjacent to angle theta, यानी कि ये वाला बात कर रहा है कि एडजेसेंट एंगल की, तो यानी कि अब बी बाई कितना हो जाएगा, हाइपोटेनस दिया गया एच, बी बाई एच क्या होगा, कॉस थीटा हो गया, यानी कि ये सी हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर आ गया बी और सी, ध्यान रखेंगे। उसके बाद साइड एडजेसेंट अपोजिट एंगल, यानी कि पी की बात हो रहा है, और साइड एडजेसेंट एंगल थीटा, यानी कि अब ये हो गया आपका बी, तो पी बाई बी क्या होता है, पी बाई बी जो होता है ये आपका होता है टेन थीटा। तो टेन थीटा देखिए यहाँ पर दिया गया है, कहाँ पर, टेन थीटा ए पर दिया गया, तो बी सी ए जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, बी सी ए। देखिए बी सी ए यानी कि सी नंबर जिन्होंने भी लगाया है राइट आंसर है उनका। I hope कि आप समझ गए होंगे। हमारे देश में निम्नलिखित में से कौन सी गेहूं की अर्धवामन एवं उच्च उत्पादन वाली किस्म है? इसका आंसर फ्रेंड्स मुझे नहीं मिला है, ठीक है। देखिए ये जो किस्म होती है ना, ये किस्म इसमें से जो है नाम नहीं दिया गया है मेरे ख्याल से, तो इसको एक बार आप लोग कंफर्म कर लेंगे। उसके बाद देखिएगा इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है ये कहाँ पर है, तो ये पेरम्बूर में है, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से प्रधानमंत्री राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य नहीं किया है? बताइए, राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य नहीं किया है, तो फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा चंद्रशेखर, ठीक है, चंद्रशेखर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पर देखिएगा, यहाँ क्लोरोजाइलिनॉल और टर्पिनियोल का जो मिश्रण होता है वो क्या होता है, तो ये एंटीसेप्टिक होता है। एंटीसेप्टिक जिन्होंने भी लगाया है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये आपका मैथ का क्वेश्चन है, इसको आप लोग फ्रेंड्स सॉल्व करेंगे। मेरे ख्याल से इसका राइट आंसर तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तेरह रेशियो छः, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि दूध को दही में परिवर्तित करने वाली बैक्टीरिया, तो ये हो जाएगा लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया हो जाएगा, option number A right answer इसका हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 अब देख लेते हैं। देखिए 24 नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुवांशिकतः रूपांतरित खाद्य पादप है, तो फ्रेंड्स यह जो है गोल्डन राइस हो जाएगा, सुनहला चावल, ठीक है। उसके बाद देखिए पूछा गया था कि समीर ने कहा कि सारिका मेरी माता के पोते की पत्नी है, सारिका किस प्रकार समीर से संबंधित है, तो ये डॉटर इन लॉ हो जाएगा, ठीक है, पुत्र वधु।
उसके बाद देखिएगा कि परमाणु रिएक्टर में ग्रेफाइट का प्रयोग किस रूप में किया जाता है, तो मंदक के रूप में किया जाता है। उसके बाद देखिएगा मध्य रेल मंडल का मुख्यालय, तो ये मुंबई हो जाएगा, ठीक है, मुंबई सीएसटी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था फ्रेंड्स कि आयरन की कमी से क्या होता है, तो ये एनीमिया होता है। भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर के नहीं गुजरती है, तो ऑप्शन में भारत था, भारत से होकर के भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है। भाखड़ा नांगल बांध पूछा गया था कि किस नदी पर बना हुआ है, तो ये सतलज नदी पर बना हुआ है। उसके बाद देखिए जोग जलप्रपात पूछा गया था, जोग, गरसोप्पा, महात्मा गांधी जलप्रपात, इन सब नाम से इसको जाना जाता है, शरावती नदी पर। उसके बाद देखिएगा कि जहानारा द्वारा लिखित शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी कौन सी है, जो है जहानारा के द्वारा लिखी गई, तो ये हो जाएगा मुनीस अल अरवा, ठीक है, option number A Munis al Arwah जो लगा है राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद पूछा गया था कि महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को कब वापस लिया था, तो ये चौरा चौरी घटना के बाद फरवरी 1922 में। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए लगाया है उनका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नामदफा पूछा गया है राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। उसके बाद देखिएगा कि नक्काशीदारी कांच के लिए निम्न में से किस अम्ल का उपयोग किया जाता है, तो ये एच एफ का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, हाइड्रोजन फ्लोराइड का। उसके बाद देखिएगा कि किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति के लिए संवैधानिक संशोधन विधेयक पर सहमति देना अनिवार्य किया गया, तो ये आपका था चौबीसवां संविधान संशोधन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि सोन नदी का उद्गम स्थल है, तो ये अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है। उसके बाद देखिए ये मैथ का क्वेश्चन है, किसी वर्ग की भुजा का माप लेने समय भूल से दो प्रतिशत अधिक माप लिया गया है, उस वर्ग का परिकलित क्षेत्रफल में आई त्रुटि, तो ये 4.04% हो जाएगा। उसके बाद देखिए पुगा घाटी स्थित है, तो पुगा घाटी जो है ये कहाँ पर है, तो पुगा घाटी जो है फ्रेंड्स ये लद्दाख में है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा जनपद छठी एवं चौथी शताब्दी के ईसा पूर्व के मध्य में शक्तिशाली था, तो ये मगध महाजनपद था। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, उसके बाद देखिए पूछा गया था 41 नंबर कि बंगाल में अमला जो होता था वह कौन सा अधिकारी होता था, तो ये जमींदार का अधिकारी होता था। उसके बाद देखिएगा कि मुर्रा नस्ल है, तो मुर्रा भैंस की नस्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि 1946 में भारत आए कैबिनेट मिशन में कितने सदस्य थे, तो ये कैबिनेट मिशन में कितने सदस्य थे, तीन सदस्य थे, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा अकबर के काल का भूमि का वर्गीकरण नहीं है, तो देखिए ये जरीबा नहीं है, जरीबा जिन्होंने भी लगाया है उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद पूछा गया था कि जैन धर्म का तेईसवां तीर्थंकर, तो ये पार्श्वनाथ थे, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। महावीर चौबीसवें तीर्थंकर हैं। उसके बाद देखिएगा कि सड़क सीमा संगठन B R O border road organisation का स्थापना पूछा गया था, तो ये सत्रह, उन्नीस सौ साठ में हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि अलंकेश्वर स्थित है, तो ये गुजरात में स्थित है। उसके बाद देखिए अवध राज्य का अंतिम शासक पूछा गया था, तो ये Wajid Ali Shah, option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये क्वेश्चन ठीक ठाक पूछा गया था कि भी वेग से गतिमान वस्तु की गतिज ऊर्जा के माना गया, यानी कि K equal to half M V square already दे रखा है, ठीक है, एम we square ये कह रहा है, और वेग प्रारंभिक वेग से एक, एक बटा तीन गुना घटा दिया जाता है तो गतिज ऊर्जा हो जाएगी। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न को मैंने सॉल्व कर लिया है, ऑप्शन नंबर इसका बी जो होगा राइट आंसर हो जाएगा, के अपॉन नाइन। चलिए उसके बाद पचास नंबर क्वेश्चन करेंगे। उसके बाद पूछा गया था कि भिलाई, दुर्गापुर एवं राउरकेला का जो इस्पात संयंत्र है उसका स्थापना निर्माण किस पंचवर्षीय योजना में हुआ था? तो ये दूसरी पंचवर्षीय योजना में हुआ था, second, option number B right answer हो जाएगा। निम्न में से कौन सी धातु केवल पराबैंगनी तरंगों की प्रतिक्रिया पर अपने पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करती है? तो ये सीजियम हो जाएगा, सीजियम ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स ये रीजनिंग का प्रश्न है, ये आसान प्रश्न है, इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, मैंने जल्दीबाजी में इसको सॉल्व नहीं किया है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये वाला प्रश्न पूछा गया था कि sine square theta plus cos square theta equal to one सही दिया गया है और ये वाला गलत दिया गया है, tan square theta minus sec square theta equal to one नहीं होता है, ये उल्टा दिया गया है। उसके बाद तीसरा जो दिया गया है cosec square theta minus cot square theta, ये सही दिया गया है, तो एक और तीन सही है, तो option number B only one and three are correct, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। उसके बाद देखिए पूछा गया था कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक का प्रकाशन किस संस्थान के द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। उसके बाद देखिए वह क्रिया जिसमें एक ऑर्किड अधिपादप की तरह एक वृक्ष पर आता है क्या कहलाता है? तो उसको कहा जाता है सहभोजिता, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने भी लगाया है सहभोजिता राइट आंसर हो जाएगा। भारत में, प्राचीन भारत में जंगलवासी किस नाम से जाने जाते थे? तो ये निषाद के नाम से जाने जाते थे। उसके बाद देखिए भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें देवसा पास है? देखिए यहाँ पर अंग्रेजी में देवसा पास पूछा गया था, तो देवसा पास हिमाचल प्रदेश में है। उसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किस पादप के परागकण एलर्जी के कारक है? तो ये आपका है किसका? तो पार्थेनियम का। देखिए पार्थेनियम ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने भी लगाया है राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा जाइलम का भाग नहीं है? तो देखिए ये जो सीव ट्यूब है यह फ्लोएम का भाग है, तो option number C right answer इसका हो जाएगा, चालनी नलिका। उसके बाद देखिए कौन सा क्षेत्र भारत का जैव विविधता का हॉट स्पॉट का प्रतिनिधित्व करता है? तो ये सब आपको पता है, ये आपका पश्चिमी घाट हो जाएगा। उसके बाद देखिए पूछा गया था कि कैप्रोलैक्टम का यूज जो है यह किसके मैन्युफैक्चर में किया जाता है? तो नाइलॉन सिक्स का, नाइलॉन सिक्स का। अगला प्रश्न देखिए, देखिए उसके बाद पूछा गया था कि स्वेथलिंग कप जो है, स्वेथलिंग कप यहाँ मैं लिख देता हूँ, यह किस खेल से संबंधित है? तो फ्रेंड्स यह टेबल टेनिस से है। उसके बाद देखिएगा कि हस्तिनापुर का उत्खनन किसके मध्य हुआ था? तो उन्नीस सौ पचास बावन के मध्य। उसके बाद देखिए पूछा गया था कि जो मायोपिया की समस्या है, मायोपिया यानी कि निकट दृष्टि दोष, तो ये अवतल लेंस से ठीक किया जा सकता है।
उसके बाद देखिए पूछा गया था ये वाला प्रश्न, ठीक है, तो मेरे ख्याल से फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जो होगा फोर टाइम्स होगा, ठीक है। एक बार ज़रा आप लोग इसको सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से कौन सी वस्तु हड़प्पा शव स्थल से प्राप्त नहीं हुई है, तो ये सूती वस्त्र, बाकी देखिए सभी प्राप्त हुए हैं। उसके बाद देखिए निम्न श्रेणियों में से कौन सी पश्चिमी घाट का भाग नहीं है, तो ये कॉमेट हो जाएगा। उसके बाद देखिए किस वर्ष केंद्र सरकार ने रेल बजट को आम बजट के साथ मिला दिया, तो देखिए 16 में इसकी घोषणा की गई थी और 17 में एक साथ यह किया गया था। उसके बाद देखिएगा कि कृष्णदेव राय ने अपनी माता के नाम पर विजयनगर के समीप किस उपनगर की स्थापना किया था, तो ये नांगलपुरम, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा नांगलपुरम, नागलापुरम। उसके बाद देखिएगा कि वह गैस जो सी ए ओ के साथ तो क्रिया करती है परंतु N A H C O three के साथ नहीं करती है, यह गैस क्लोरीन गैस है, यह गैस क्लोरीन गैस है। चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये रीजनिंग का प्रश्न है, इसको एक बार आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। देखिए भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को उसके पद से हटाने की प्रक्रिया किसके समान है, तो ये उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि सेरिकल्चर शब्द संबंधित है, तो ये रेशम से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे हानिकारक जलीय खरपतवार है, तो सबसे हानिकारक जो जलीय खरपतवार है ये है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए आइचोर्निया, जिन्होंने भी लगाया है आइचोर्निया, उनका करेक्ट है। निम्न में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है, तो ये ईरान जो है सार्क का सदस्य नहीं है। नेक्स्ट पूछा गया था कि किस मुगल सम्राट के शासनकाल में मुगल दरबार में चाहर तस्लीम और जमीन बोस लागू किए गए थे, तो ये शाहजहां के समय में किया गया था। बौद्ध धर्म में उपदेश देने हेतु किस भाषा का जो है प्रयोग किया जाता था, तो पाली भाषा का। उसके बाद देखिए नेक्स्ट पूछा गया था कि ये चौदह घंटे एक दिन का कितना है, तो फ्रेंड्स यह कितना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। तो फ्रेंड्स ये इसको आप इजीली कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर क्या कीजिए, आप 24 घंटा का निकालना है और ये 14 हो जाएगा, तो ये इधर आ जाएगा तो ये 24 हो जाएगा, दो सत्ते चौदह और यहाँ पर सात बटा बारह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए उसके बाद पूछा गया था कि अनुचुंबकत्व पदार्थ यानी कि paramagnetic substances are weakly attract to a magnet, यानी कि चुंबक की ओर क्षीण बल द्वारा आकर्षित होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि किस मौर्य स्तंभ के शीर्ष पर एक विशाल हाथी स्थापित है, तो ये संकीसा का स्तंभ है, ठीक है। उस पर देखिएगा ऊपर में संकीसा के स्तंभ पर हाथी है। पर्यावरण संरक्षण के बारे में जागरूकता फैलाने के सहायक पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग के लेखक, तो ये रसल कार्सन है, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है रसल कार्सन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मैथ का क्वेश्चन है, इसको मैं सॉल्व नहीं किया हूँ, आप लोग कर लेंगे। उसके बाद देखिएगा कि तिलैया बांध है ये बराकर नदी पर है। उसके बाद पूछा गया था कि किस एक्ट के द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार जो था, ट्रेड मोनोपोली जो था, उसको समाप्त किया गया था, तो ये 1813 का चार्टर एक्ट है। उसके बाद देखिए पूछा गया था नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोडरमा किसके खनन के लिए फेमस है, तो ये माइका के अबरक के खनन के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे।
तो देखिए छियानवे नंबर प्रश्न है, यहाँ पर देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट दिया गया है और मिलान करना है। तो देखिए 101 जो है ये जीएसटी से संबंधित, तो देखिए एक का तीन हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा 102 जो है फ्रेंड्स यह राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के संवैधानिक दर्जा से है, तो इसका चार हो जाएगा। अब यहाँ पर आप आसानी से मिला सकते हैं तीन और चार, देखिए ये ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, ठीक है, तीन में एक ही ऑप्शन दिया गया है, तो इसीलिए बी इसका राइट आंसर जिन्होंने भी लगाया है उसका हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि कौन सा कथन प्रत्यावर्ती धारा के लिए सत्य नहीं है, तो it has a constant value, ये गलत दिया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बायोग्राफी पूछा गया था कि महात्मा गांधी की बायोग्राफी किसने लिखा है, जीवनी, तो ये लिखा है आपका ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, दीनानाथ गोपाल तेंदुलकर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन डीजे तेंदुलकर जो दिया गया है। उसके बाद रेगुर मिट्टी, तो ये फ्रेंड्स यह काली मिट्टी को कहा जाता है। फ्रेंड्स सौ क्वेश्चन मैंने आपको करा दिया जीके जीएस, और मोस्टली मैंने मैथ और रीजनिंग का भी करा दिया। Video को लाइक कर दीजिए, SHARE कर दीजिए।